আওয়ামী লীগ সরকারের একটি বড় স্লোগান হচ্ছে উন্নয়নের গণতন্ত্র।
विकास के लिए लोकतंत्र बांग्लादेश में सत्तारूढ़ अवामी लीग का एक प्रमुख नारा है, जो अपने चुनाव प्रचार के दौरान विकास के मुद्दे को उठा रही है।
এখন দেশ জুড়ে তারা যে নির্বাচনী প্রচারণা চালাচ্ছে সেখানে এই বিষয়টিকেই তুলে ধরা হচ্ছে।
जहां तक बुनियादी ढांचे के विकास की बात है, चटगांव बंदरगाह एक महत्वपूर्ण इलाका है।
অবকাঠামো উন্নয়নের ক্ষেত্রে চট্টগ্রাম একটি গুরুত্বপূর্ণ এলাকা। যে জায়গাটিতে দাঁড়িয়ে আছি এটি হচ্ছে চট্টগ্রামের যে কর্ণফুলী টানেল, সে টানেলে ঢোকার রাস্তা।
मेरे पीछे जो सड़क है वो कर्णफुली नदी के नीचे बनी सुरंग में जाने का रास्ता है। लेकिन पंद्रह साल से सत्तारूढ़ अवामी लीग पार्टी जिसे विकास बता रही है, क्या लोगों को वो विकास रास आ रहा है?
কিন্তু একটানা পনেরো বছর ক্ষমতায় থাকা আওয়ামী লীগ সরকারের এই উন্নয়নের বয়ানকে মানুষ কতটা গ্রহণ করেছে?
मैं सरकार का शुक्रिया अदा करता हूँ क्योंकि उन्होंने ये सड़क बनाई। हमने बांग्लादेश में इतनी सुंदर सड़क पहले कभी नहीं देखी। खुदा ने हमें ये नेमत दी है। ये विकास हमारी सरकार कर रही है।
কোথাও যেতে
चटगांव आने जाने में हमें जो समय लगता था वो कम हो गया है। हमें अब ट्रैफिक में नहीं फंसना पड़ता। सड़कें बढ़ गई हैं, इससे आने जाने के लिए हमारे पास विकल्प भी बढ़ गए हैं।
অন্যদিকে যেতে পারি এখন।
উন্নয়ন হয়েছে।
ऐसा विकास हुआ है जो हमने पहले कभी नहीं देखा, लेकिन इस बुनियादी ढांचे का मैं क्या करूं? हम गरीब लोग तो महंगाई से मर रहे हैं। इन सड़कों से हमें कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि इससे हमारा पेट नहीं भरता। सरकार को हमारी मदद करनी चाहिए। सरकार हमारी मदद नहीं कर रही, वो तो सड़क बना रही है, बनाने दो।
सरकार ने फ्लाईओवर, एक्सप्रेसवे और नदी के नीचे सुरंग बनाई है। चटगांव को कॉक्स बाजार से जोड़ने के लिए एक महत्वाकांक्षी रेल लिंक प्रोजेक्ट भी है। इन प्रोजेक्ट्स पर बीते पंद्रह साल में अरबों डॉलर खर्च किए गए हैं। आम लोग इस बुनियादी ढांचे में विकास से होने वाले फायदों से इनकार नहीं कर रहे, लेकिन कई लोगों के दिमाग में अभी भी सवाल हैं और ये सवाल हैं चुनाव के बारे में।
विकास की ज़रूरत है, लेकिन लोकतंत्र की भी ज़रूरत है। हमारा यही सोचना है। लोकतंत्र नहीं होगा तो मैं और आप मनमर्जी करेंगे। लोकतंत्र नहीं होगा तो किसी को भी अपनी बात कहने का अधिकार नहीं होगा।
यदि मैं कुछ कहूंगा तो इससे मुझे दिक्कत होगी कि तुम ऐसा क्यों कह रहे हो, तुम्हारा किस राजनीतिक दल से संबंध है। मुझे इन सवालों का सामना करना होगा। मेरा किसी सियासी दल से कोई संबंध नहीं है। मैं अपने परिवार को पालने के लिए कड़ी मेहनत कर रहा हूँ।
আল্লাহ মিলাইলে খাইতেছি, না মিলাইলে তো আমরা তো কিছু করার কিছু নেই।
विपक्षी राजनीतिक दल बुनियादी ढांचे के विकास से जुड़े अलग अलग पहलुओं पर हमेशा सवाल उठाते रहे हैं। उनकी सबसे बड़ी शिकायत यह है कि इन प्रोजेक्ट्स को अमल में लाने के दौरान भ्रष्टाचार हुआ है। विपक्षी बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी और उसके सहयोगी दल इन चुनावों में भाग नहीं ले रहे हैं।
গণতন্ত্র যদি না থাকে সুশাসন থাকবে না,
लोकतंत्र के बिना सुशासन नहीं होगा। सुशासन नहीं होगा तो देश में भ्रष्टाचार होगा। जितनी दौलत विदेशों में ले जाई गई है उससे हम और ज़्यादा फ्लाईओवर, पुल और सुरंगें बना सकते थे। हम सुंदर शहर चाहते थे। हम चटगांव को एक प्रमुख पर्यटन केंद्र बनाना चाहते थे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ।
এটাকে ধরেন আমরা মনে করেছিলাম এটা একটা পর্যটন শহর হবে, একটা কমপ্লিট সিটি হবে।
अवामी लीग पार्टी के उम्मीदवार अपने चुनाव प्रचार के दौरान बुनियादी ढांचे में विकास से जुड़े मुद्दों को सामने ला रहे हैं। सत्तारूढ़ पार्टी के नेता तो यही दावा कर रहे हैं कि ये सारा विकास इसलिए हुआ है क्योंकि अवामी लीग पंद्रह साल से सत्ता में है। उन्हें लगता है कि देश की आर्थिक समृद्धि के लिए आगे भी इसी सरकार का होना जरूरी है।
দুই হাজার আট থেকে আজকে পর্যন্ত এই যে
साल 2008 में अवामी लीग के सत्ता में आने के बाद क्या बांग्लादेश में लोगों का जीवन स्तर बेहतर नहीं हुआ है? आलोचना तो तभी से हो रही है जब से ये दुनिया शुरू हुई है। आलोचना अभी हो रही है और भविष्य में भी होती रहेगी। मैं इसका स्वागत करता हूं, लेकिन कई ऐसे लोग हैं जो बेवजह आलोचना करते रहते हैं। क्या लोगों को विकास से फायदा नहीं पहुंच रहा है?
এবং বিশাল।
अर्थशास्त्रियों को लगता है कि किसी देश को आगे ले जाने के लिए बुनियादी ढांचे में विकास का कोई विकल्प नहीं है। इससे रोजगार के अवसर बढ़ते हैं, लोगों में संपर्क बढ़ता है। लेकिन कई जानकार ये भी मानते हैं कि बुनियादी ढांचा बनाना ही विकास का एकमात्र पैमाना नहीं है।
सरकार और सरकार के सहयोगी इन मेगा प्रोजेक्ट्स को लेकर बेहद खुश हैं, लेकिन जैसा कि एक बार किसी मंत्री ने कहा था कि मेगा प्रोजेक्ट्स का मतलब है उतने ही बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार। ये सच्चाई है। बांग्लादेश मानव विकास सूचकांक में अच्छी जगह पर नहीं है। शिक्षा, स्वास्थ्य, समाज और सांस्कृतिक विकास में तो जीरो है।
सत्तारूढ़ अवामी लीग के नेताओं को लगता है कि उनकी पार्टी इसी बुनियादी ढांचे के विकास की वजह से पंद्रह साल तक सत्ता में रही है। उनका ये मानना है कि इन बड़े प्रोजेक्ट्स ने लोगों का ध्यान अपनी ओर खींचा है।
और बांग्लादेश की मुख्य विपक्षी पार्टी बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी इन चुनावों का बहिष्कार कर रही है। उन्होंने दो दिनों की हड़ताल का ऐलान किया है। देखिए बांग्लादेश की राजधानी ढाका से बीबीसी संवाददाता समीरा हुसैन की रिपोर्ट।
बांग्लादेश की सड़कें और गलियां चुनावी पोस्टरों से पटी हुई हैं। ज्यादातर प्रत्याशी सत्ताधारी पार्टी आवामी लीग के हैं, लेकिन विपक्षी पार्टियों के पोस्टर्स कहीं नहीं दिख रहे। ये औरत अपनी कहानी पब्लिक में नहीं बताना चाहती, इसलिए हम उन्हें एक दूसरी जगह ले गए। इनकी पहचान जाहिर ना हो, इसलिए हम उनका नाम नहीं बता रहे। इनके पति देश की प्रमुख विपक्षी पार्टी बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी के जाने माने कार्यकर्ता थे, जिन्हें पिछले साल गिरफ्तार किया गया था। उसके 26 दिन बाद इनके बेटे के पास फोन आया कि उनके पिता की जेल में मौत हो गई। ये महिला कहती हैं कि इन्होंने अपने पति के जिस्म पर चोटों के निशान देखे। अधिकारियों ने उन्हें बताया कि उनके पति की प्राकृतिक मौत हुई है, पर ये मानती हैं कि उन्हें टॉर्चर किया गया था। ह्यूमन राइट्स वॉच का कहना है अधिकारी बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियां, जबरन बल के प्रयोग, टॉर्चर और गैर कानूनी हत्याओं को अंजाम दे रहे हैं। और उनके प्रमुख शिकार कौन हैं? वो लोग जो सरकार के आलोचक हैं।
ऐसा ही दावा बीएनपी कर रही है, जो कहती है कि जब भी वो कुछ बोलती है उन पर हमले होते हैं। अक्टूबर में बीएनपी ने एक रैली निकाली जिसमें उन्होंने शेख हसीना के इस्तीफे की मांग की। एक शांत प्रदर्शन हिंसक हो गया। बीएनपी दावा करती है कि सरकारी सैन्य बलों ने ही हिंसा को भड़काया था, पर न्याय मंत्री इससे इनकार करते हैं।
They are allowed to say.
उन्हें बोलने का पूरा हक है, पर उन्हें हिंसा भड़काने का कोई अधिकार नहीं है। 28 अक्टूबर को बीएनपी के कार्यकर्ताओं ने मुख्य न्यायाधीश के घर पर हमला किया, फिर पुलिस ने चीजों को अपने नियंत्रण में ले लिया और कुछ नेताओं को खास आरोपों के तहत गिरफ्तार किया। किसी की भी मनमाने ढंग से गिरफ्तारी नहीं हुई थी।
इस चुनाव में विपक्षी पार्टियों के बहिष्कार के बाद बांग्लादेश के लोगों के पास दो विकल्प हैं। पहला, मौजूदा सत्ताधारी पार्टी को वोट दें या दूसरा, स्वतंत्र उम्मीदवारों को वोट दें जो सत्ताधारी पार्टी का समर्थन कर रहे हैं। दोनों ही सूरत में ये बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना की जीत होगी, जो पूरी दुनिया को ये दिखाना चाहती हैं कि उनका देश एक स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव करवाने में सक्षम है।